Namaste साथियों, मिशन अंकुर के तीन चरणों और वर्तमान में हम किस चरण में चल रहे हैं इस बारे में जानने से पहले जान लेते हैं मिशन अंकुर के आधार मूल्य क्या हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ठीक है, NIPUN bharat के लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा दिसंबर 2022 में मिशन अंकुर का शुभारंभ किया गया था और इसके जो आधार मूल्य हैं जैसा कि यहाँ पर दिखाया गया है, ठीक है, और मैं आपको पढ़कर बता रहा हूं कि मिशन अंकुर मध्य प्रदेश सरकार का FLN mission है। FLN अर्थात foundational literacy and numeracy mission है, जो कि NIPUN bharat. अब निपुण का फुल फॉर्म क्या है आप भली बात ही जानते होंगे। निपुण का मतलब ये देखो NIPUN, ठीक है, निपुण। तो निपुण का जो फुल फॉर्म होगा national initiative for proficiency in reading with understanding and numeracy, ये इसका पूरा फुल फॉर्म है, ठीक है। तो NIPUN bharat के जो दिशा निर्देश हैं 2021 से 27 तक के लिए, उनको उसके अनुसार शुरू किया गया किसे, मिशन अंकुर को, ठीक है, जिसका उद्देश्य क्या है, कक्षा 1 और 2 के सभी विद्यार्थियों को बुनियादी शिक्षा और संख्या ज्ञान के कौशल प्राप्त करवाना है। यानी जो विद्यार्थी कक्षा 1 और 2 में अर्थात शिक्षा के प्रारंभिक स्तर पर हैं, तो उन सभी विद्यार्थियों को पढ़ने, लिखने और गणित से संबंधित जो बुनियादी दक्षता है उसको, उसके जो कौशल है उसको प्राप्त करवाना है, ठीक है। और यहाँ पर जो आंकड़े दिए गए हैं जैसे कि आप देख पा रहे हैं, कुल विद्यार्थियों की संख्या कितनी है, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं 16 लाख यानी प्लस, अर्थात 16 लाख से ऊपर है। शिक्षकों की हम बात करें तो 1,80,000 अर्थात 1.8 लाख शिक्षकों की संख्या है और विद्यालयों की संख्या हम देखें तो 80,000 विद्यालय है, ठीक है। तो जो मिशन अंकुर के आधारभूत मूल्यों के अंतर्गत पहला क्या आता है देखिएगा, एक स्पष्ट शिक्षण लक्ष्य जो सभी द्वारा समझने में आसान हो, ठीक है, इस मूल्य को रखा गया है। दूसरा है कि FLN लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए शिक्षकों को प्रोत्साहित करना और उन्हें उचित संसाधन उपलब्ध कराना। फाउंडेशनल लिटरेसी एंड न्यूमरेसी के जो लक्ष्य है उनकी प्राप्ति के लिए जो शिक्षक साथी है उनको हम प्रोत्साहित करेंगे और साथ में उन्हें वे समस्त संसाधन, चाहे स्कूल बिल्डिंग हो, पाठ्यपुस्तकें हो, जो टीचिंग मटेरियल है, सारे संसाधन अध्यापन कराने के लिए उनको उपलब्ध कराना, यह लक्ष्य है। और आगे हम देखें तो मिशन मोड में कार्यान्वयन, तो यहाँ पर देखिएगा ब्लॉक, जिला और राज्य स्तर पर सभी कर्मचारियों को FLN के परिणामों को पूरा करने के लिए प्रेरित करना। तो देखो, मिशन मोड में कार्यान्वयन करना है तो ब्लॉक स्तर पर अर्थात विकासखंड स्तर पर, जिला स्तर पर, राज्य स्तर पर सभी कर्मचारियों को जो फाउंडेशनल लिटरेसी एंड न्यूमरेसी है, इसके जो परिणाम हैं, इनको पूरा करने के लिए हमको प्रेरित करना है। तो ये मैंने आपको बताया मिशन अंकुर के आधारभूत मूल्य, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। आइए अब हम देखते हैं मिशन अंकुर के जो मुख्य तीन चरण हैं और वर्तमान में हम देखें तो हम द्वितीय चरण में हैं। अब तीन चरण कौन कौन से हैं यहाँ पर आप देखेंगे। पहला जो चरण है वो 2021-22 का था और इसमें मिशन अंकुर से संबंधित जो डिजाइन की गई है कि मिशन अंकुर के अंतर्गत क्या क्या होगा और उसके संचालन की जो प्रक्रिया है वो 2021-22 में थी, जिसे कि हम पार कर चुके हैं। और वर्तमान में हम देखें 2023 से 26 के लिए वर्तमान द्वितीय फेज में अर्थात सेकंड जो फेज है यानी द्वितीय जो चरण है उस पर हम चल रहे हैं, जिसमें जो खाका तैयार किया गया मिशन अंकुर का, ठीक है, जो इंटरवेंशन तैयार किया गया उसको मजबूत करना, स्थिर करना, ठीक है, अर्थात उसके अनुसार अध्यापन कार्य सतत रूप से चलाना, ठीक है, और जो भी सामग्रियां हैं, जो भी जानकारियां हैं, ठीक है, उनको पूरा करना, ये 2023 से 26 तक के लिए है। और तृतीय जो फेज होगा, तीसरा जो चरण होगा 2026-27 होगा और इसमें यह होगा कि मिशन जो FLN mission है उसके लक्ष्यों की प्राप्ति। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, कक्षा 1 और 2 के सभी विद्यार्थियों को बुनियादी शिक्षा और संख्या ज्ञान के कौशल प्राप्त करवाना इस लक्ष्य की प्राप्ति होगी, ठीक है, तीसरे चरण में। अब हम बात करें यहाँ पर प्रोग्राम डिजाइन संबंधित सेटअप की, तो मजबूत कार्यक्रम मॉनिटरिंग, शिक्षकों को नियमित मार्गदर्शन और समर्थन देना, डेटा के आधार पर कार्यक्रम में निरंतर सुधार करना। डेटा अर्थात जो आंकड़े प्राप्त होंगे कि भाई हमको कौन कितना लक्ष्य प्राप्त हुआ है, कितने बच्चे सीख पा रहे हैं, कितने बच्चों को सीखने में कठिनाई महसूस हो रही है, जो भी डेटा प्राप्त होगा उसके आधार पर कार्यक्रम जो है उसमें निरंतर सुधार करना, ये सेटअप है, ठीक है, जो प्रोग्राम है उसके डिजाइन का सेटअप है। तो इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको बताने का प्रयास किया कि मिशन अंकुर के जो मुख्य तीन चरण हैं, वर्तमान में हम द्वितीय चरण में हैं। तो साथियों, यह जो जानकारी है CSC अर्थात जन शिक्षकों के मेंटरिंग कैसे करें के प्रशिक्षण में जो PPT चलाई गई थी उससे हमने लिया है और आपको बताने का प्रयास किया है कि मिशन अंकुर के मुख्य तीन चरण कौन कौन से हैं और हम वर्तमान में किस चरण में। आशा करता हूँ जानकारी उपयोगी लगी होगी। तो मिलेंगे अगले कालखंड में, तब तक के लिए जय हिंद।